देखिए गाइस, ये सांप वगैरह का घर है। यहाँ पर काफ़ी तादाद में सांप वगैरह होते हैं।
यहाँ पर मोर बैठे हैं, दो मोर चुपके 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 चलेंगे आराम से आराम से।
देखिए गाइस, jungli mor है, वहाँ पे हम जाएंगे वो भाग जाएंगे। आराम से जा रहे हैं, आराम से गाइस जा रहे हैं ताकि मोर हम देख सकें। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस कितने मुश्किल रास्ते हैं। यहाँ से बहुत सारे कांटे हैं, यहाँ से हमें गुजरना है। बहुत ही आराम से जा रहे हैं। वो रहा गाइस मोर जो हमें देखकर भाग चुका है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? I hope के खैरियत से होंगे। गाइस आज के व्लॉग में हम अपने गांव से थोड़ा दूर जा रहे हैं jungle की तरफ। वहां पर गाइस हमारा एक दोस्त है, वहां उसके साथ चलकर हम jungle की तरफ जाएंगे और वहां पे हमें कुछ भूख वगैरह लगेगी, इसलिए हमने कुछ भूख का भी बंदोबस्त किया है। तो इसलिए गाइस हमने ये पकौड़े लिए हैं और साथ में केले भी लिए हैं, क्योंकि वहाँ हो सकता है कि हमें काफ़ी टाइम लग जाए, इसलिए काफ़ी भूख भी लगेगी हमें, इसलिए हमने भूख का भी बंदोबस्त किया है। तो गाइस हमें यहाँ पर एक नल नज़र आ रहा है, हम इनसे अपने केलों को धोएंगे। हो सकता है वहाँ jungle पर कोई पानी हमें नहीं मिले, इसलिए चलिए गाइस अपने केलों को धोते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनली गाइस हमने अपने केलों को धो दिया है। अब चलिए अपने सफ़र को कंटिन्यू करते हैं और वहाँ पर jungle में चलकर ये खाएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह गाइस हम jungle की तरफ आ चुके हैं। देखिए यहाँ पे चारों तरफ jungle है गाइस। देखिए हमारे साथ एक दो साथी भी हमारे साथ हैं गाइस, जो यहाँ के रिहायशी है। और वहाँ पे देखिए मेरा भाई भी मौजूद है, वो भी मेरे साथ है। तो चलिए गाइस अपने सफ़र को शुरू करते हैं और वहाँ पे चल के आपको कुछ नज़ारा दिखाते हैं
jungle में मंगल होगा इंशाल्लाह आज।
इंशाल्लाह। देखिए गाइस ये सांप वगैरह का घर है।
यहाँ पर काफ़ी तादाद में सांप वगैरह होते हैं। माशाल्लाह गाइस नज़ारा देखिए, बहुत ही खूबसूरत इलाका है गाइस ये। और माशाल्लाह यहाँ पर ज़मीन काफ़ी सफ़ेद है, जो इस इलाके की खूबसूरती में और भी ज़्यादा इजाफ़ा करती है।
यहाँ से इनको खोद कर इनकी जो हम सराइकी में कीकर का दरख्त कहते हैं।
ये देखिए गाइस, ये एंट है, मकोड़े, जो काफ़ी तेज़ होते हैं और यहाँ की ज़मीन पर ये बहुत ही बड़ी तादाद में पाए जाते हैं।
घना ना कर, घना ना कर। ओ my God, ये देखें गाइस, ये
देखिए गाइस माशाल्लाह ये जंगल का नज़ारा देखिए, बहुत ही मज़ा आ रहा है क्योंकि हमारे पास तो जंगल नहीं होते, आज हम पहली बार देख रहे हैं। और ऊपर से ये देखिए हुड़ियाँ, माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। अगर गाइस आप शहर में रहते होंगे तो यकीनन आप इस नज़ारे को मिस कर रहे होंगे। तो चलिए गाइस चलते हैं अब करीब जंगल में और वहाँ चल के बैठ के पकौड़े वगैरह खाएंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन गाइस अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इस वीडियो को लाइक करें। हमारे साथ है अबू बकर, जो यहाँ का रिहायशी है और वो हमें यहाँ पर जंगल पे ले जा रहा है। देखिए हम यहाँ से जाएंगे अंदर। हाँ भाई, कैसा लग रहा है यहाँ पे जंगल में आकर,
हाँ जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त ज़बरदस्त,
कैसी फीलिंग आ रही है?
बहुत ही अच्छी। इतने दिनों के बाद जंगल में आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा, डर तो नहीं ल-, डर तो नहीं लग रहा किसी जानवर का?
और वो और वो भी डर तो नहीं लग रहा फिलहाल, लेकिन दिल कर रहा है कि किसी जानवर को देखूं या फिर किसी परिंदे को देखूं।
इंशाल्लाह वो भी देखेंगे।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
लेकिन आज से पहले क्या कभी आप जंगल में आए हो?
नहीं नहीं, पहली मरतबा, फर्स्ट टाइम।
अच्छा, फर्स्ट टाइम है। मेरा भी गाइस फर्स्ट टाइम है।
वाह माशाल्लाह ज़बरदस्त,
देखिए गाइस यहाँ से हम अंदर जाएंगे और भाई काफ़ी इंजॉय कर रहा है माशाल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह। पहली बार आए हैं तो एंजॉय करेंगे ना। गाइस यहाँ पर मोर बैठे हैं, दो मोर चुपके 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 से आराम
देखिए गाइस jungli mor है, वहाँ पे हम जाएंगे वो भाग जाएंगे, आराम से जा रहे हैं।
आराम से ख्याल करना कहीं काम किधर गया फिर
ओ my God, भाग गए गाइस। शायद इनको पता चल गया कि हम आ रहे हैं।
ये ये यहाँ पर रख देते हैं, यहाँ पर पड़ी रही और हम चलते हैं आगे।
आराम से भाई, कांटे हैं बहुत।
कोई मधुमक्खियाँ ना हो, मधुमक्खियाँ का अगर छाता हो यहाँ पर।
नहीं नहीं, अल्लाह खैर करेगा। आराम से गाइस जा रहे हैं ताकि मोर हम देख सकें। ये देखिए गाइस
पंख है, ये मोर का पंख है। यहाँ पर देखें जानवरों का, jungli mor.
यहाँ पर गाइस काफ़ी तादाद में है, लेकिन एक बड़ी वजह यह है कि वो यहाँ पर किसी बंदे को देखकर भाग जाते हैं, बिल्कुल भी नहीं रुकते। काफ़ी बड़ी तादाद में अंदर जंगल है।
और गाइस हमें काफ़ी डर भी लग रहा है। ये देखिए गाइस, ये भी मोर का पंख पड़ा है, इसका मतलब मोर यहाँ आसपास ही है। शायद उसे पता चल गया है कि हम यहाँ पर आ गए हैं, इस वजह से वो यहाँ से भाग चुका है। ये देखिए गाइस, भाई भी व्लॉग बना रहा है और उसके साथ ही दो बंदे हमारे। देखिए गाइस, वहाँ पर भी कुछ है, रोबर्स है, पता नहीं क्या है। लेकिन गाइस बड़ी वजह यह है कि ये यहाँ किसी इंसान को देखकर भाग जाते हैं, जंगली जानवर हैं। धीरे धीरे से गाइस हम यहाँ से जा रहे हैं। देखिए छोटे छोटे रास्ते भी यहाँ पर बने हुए हैं। आराम से आराम से भाई, कांटे ही ख्याल करना कहीं लग ना जाए। गाइस हमारी कोशिश है कि यहाँ आपको कोई ऐसा जंगली जानवर दिखाएं जो आज से पहले कभी आपने नहीं देखा हो, लेकिन अभी तक ऐसा कोई परिंदा या जानवर हमें नज़र नहीं आया है। हालांकि कुछ मोर हमें नज़र आए हैं जो यहाँ पर हमें देखकर भाग चुके हैं। हम जा रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश है कुछ ना कुछ आपको ज़रूर दिखाएंगे। देखिए गाइस, ये यहाँ पर बहुत ही बड़ा जंगल है। गाइस अब जा रहे हैं यहाँ से, एक और जंगल है आगे, वहाँ पर जाएंगे। हमारी कोशिश है कि कुछ ऐसी ना एक चीज़ गाइस हमें नज़र आ गई जो हम आपको दिखा रहे हैं, लेकिन गाइस वो भी बहुत ही ख़तरनाक है। हमें डर लग रहा है कि कहीं वो हमें काट ना दे। बात कर रहे हैं गाइस हम मक्खी की, शहद की, जो यहाँ पर बैठी है, एक बहुत ही बड़ी है। चलिए गाइस आपको करीब से वो भी दिखाते हैं। यार गाइस ये हमसे एक बहुत ही बड़ी गलती हो गई, हमने दूर से मधुमक्खी समझी, लेकिन ये छाता है खाली। शायद किसी बंदे ने यहाँ से मधुमक्खियों का जो शहद है वो उतारा है, इस वजह से ये खाली छाता है। सॉरी गाइस, ये भी हम आपको नहीं दिखा पाए। गाइस ये रास्ता है जो यहाँ से हमें इस जंगल से अलग करेगा। चलिए ये रास्ता लेते हैं और यहाँ पे इस जंगल से निकलते हैं और दूसरे जंगल की तरफ जाते हैं। ये देखिए गाइस कितने मुश्किल रास्ते हैं यहाँ से, बहुत सारे कांटे हैं, यहाँ से हमें गुजरना है, बहुत ही आराम से जा रहे हैं। देखिए गाइस कितने मुश्किल कांटे हैं। तो चलिए गाइस अब कोई अच्छी सी लोकेशन देखते हैं। भूख भी काफ़ी ज़्यादा लगी है और वहाँ पे चल के कुछ पेट का बंदोबस्त करते हैं। गाइस अब हम जा रहे हैं यहाँ से, लेकिन एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो गया है, हम रास्ता भूल चुके हैं, हमें रास्ता नहीं नज़र आ रहा कि यहाँ से बाहर का रास्ता कौन सा जाएगा। ये बहुत ही बड़ा मसला है गाइस। इंशाल्लाह हम तवक्कुल पे जा रहे हैं, हो सकता है कि ये रास्ता यहाँ से जा रहा है जो यहाँ से इस जंगल से बाहर निकले।
देखिए गाइस माशाल्लाह कितना खूबसूरत नज़ारा है यहाँ इस jungle का। बहुत ज़्यादा कांटे है गाइस यहाँ पे, इस वजह से हम एहतियात से जा रहे हैं कि कहीं हमें लग ना जाए। फाइनली गाइस हम यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ चुके हैं, बिल्कुल हम बाहर निकलने के करीब आ चुके हैं। तो चलिए गाइस अब निकलते हैं बाहर। लेकिन गाइस एक बहुत ही बड़ा अफसोस है हमें कि हम कोई ऐसी चीज़ या कोई परिंदा आपको दिखा नहीं पाए। हम यही उम्मीद लेकर आए थे कि हम यहाँ पर कोई ऐसा जंगली परिंदा देखकर उसकी वीडियो बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन गाइस यहाँ पर जो मौजूद जंगली जानवर या परिंदे हैं वो यहाँ पर हमें देखकर भाग चुके हैं, इस वजह से हम वो आपको नहीं दिखा पाए। लेकिन गाइस कोई मसला नहीं है, इंशाअल्लाह ताला अभी भी हम यहाँ पर हैं। ये देखिए गाइस हम बाहर निकल चुके हैं। ये रास्ता जो यहाँ से निकल रहा है ये हमें बाहर ले जाएगा। और यहाँ का नज़ारा भी देखिए आप, ये है रास्ता गाइस jungle का, जहाँ से हम बाहर निकले हैं, यहाँ से निकले हैं। वहाँ से हम दाखिल हुए थे उस तरफ से, लेकिन निकले यहाँ हैं। काफ़ी बड़ी तादाद में ये jungle है गाइस। वो रहा गाइस मोर जो हमें देखकर भाग चुका है। बहुत कोशिश की हमने, लेकिन वो रहा गाइस। आप शायद दूर से नहीं देख पाए होंगे। वहाँ पर भाई वाले खड़े हैं, अब उनके पास चलते हैं। बड़ी रनिंग करवाई है मोर ने आज हमें, लेकिन उसके बाद भी वो हमें नज़र नहीं आया है। फाइनली गाइस हमने जगह सिलेक्ट कर दी है, यहाँ पर बैठकर हम कुछ पेट को देंगे। पकोड़े केले वगैरह हम लेके आए हैं, जो यहाँ पर बैठकर हम खाएंगे वो भी आपको दिखाएंगे। अगर गाइस आप भी खाना चाहते हैं तो आ जाइए, हाजिर है, जो भी हाल है हमारा। गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए गाइस अब अपने पेट का बंदोबस्त शुरू करते हैं। ये देखिए गाइस, ये हम लास्ट में खाएंगे।
पहले पकोड़े।
देखिए गाइस ये पकोड़े हैं, बहुत भूख लगी है, हम इस वजह से ये लेकर आए थे। हमें पता था कि इस jungle में यहाँ आसपास कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है, तो इस वजह से हम ये पकोड़े लेकर आए थे और साथ में ये केले भी।
और ये केले,
तो चलिए अब शुरू करते हैं।
चटनी, चटनी को खोलेंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
ये चटनी पड़ी है जिसको जिसको भी, ओ my God, हाँ किस ना मतलब
ये वाला कंदा को नहीं शायद।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गांठे गांठे।
ए मथे थींदे। हम्म।
शायद ना कर
अकेला ही नहीं।
तो फाइनली गाइस आज के व्लॉग में बस इतना ही। आज का ये व्लॉग आपको कैसा लगा? मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का व्लॉग आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।